तो तीस हज़ार का बजट जो है किसी भी स्मार्टफोन को खरीदने के लिए परफेक्ट रहता है, खासकर जब तुम एक मिड रेंज और एक फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो, क्योंकि इस बजट के अंदर ऐसे ऐसे स्मार्टफोन्स ऐसे ऐसे स्पेसिफिकेशंस के साथ अवेलेबल है जो एकदम तबाही मचा देते हैं इस बजट सेगमेंट के ऊपर। लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स जो हैं आते हैं, काफ़ी सारी ब्रांड से आते हैं, तो ऐसे में कन्फ्यूजन जो है वो क्रिएट हो जाती है कि अब हम कौन सा स्मार्टफोन ले भाई, किसी के अंदर क्या स्पेसिफिकेशन है, किसी में फोर के तक की वीडियो मिल रही है, किसी में जो प्रोसेसर है वो फ्लैगशिप लेवल का है, तो किसी में कुछ है। तो ऐसे में एक आदमी कंफ्यूज होता है कि मेरे लिए कौन सा स्मार्टफोन जो है बेस्ट रहने वाला है। तो आज मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगा ऐसे स्मार्टफोन जो एकदम लेटेस्ट हैं, नए हैं। इसके अंदर आपको जो है फ्लैगशिप लेवल का एक प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, फ्लैगशिप लेवल के कैमरास देखने को मिलेंगे, OIS के साथ तुम दोनों कैमरा से मतलब फ्रंट और बैक दोनों से फोर के तक की वीडियो को जो है रिकॉर्ड कर पाओगे। और साथ साथ यहाँ पर तुम्हें एक बिल्ड क्वालिटी और स्पेसिफिकेशंस और यूजर एक्सपीरियंस तो टॉप नॉच का मिलने वाला है। शुरू करेंगे वीडियो को नंबर फाइव से। नंबर फाइव पर हमने रखा है पोको का X six pro five G. देखो ये पोको का स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 के साथ आता है, 6.67 इंचेस की एमोलेड इसकी डिस्प्ले रहती है, फुल एच डी प्लस का सपोर्ट करती है और ट्रिपल कैमरा सेटअप है। 64 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल प्राइमरी कैमरा है जो 10x के डिजिटल जूम, 8 मेगापिक्सल के अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल के माइक्रो कैमरा के साथ आता है और 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग 30 FPS के ऊपर करता है। सो फ्रंट में भी इसका एक 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, लेकिन वहाँ से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन तुम्हें नहीं मिलता। और इसके अंदर मैं प्रोसेसर की बात करूँ तो मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा है जो इस बजट के ऊपर काफ़ी बेस्ट रहता है। साथ ही साथ एट जी बी तक की रैम आपको ऑफर करता है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट इसकी डिस्प्ले आपको जो है प्रोवाइड करती है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और सिक्सटी सेवन वाट की टर्बो चार्जिंग है, जिसकी वजह से स्मार्टफोन और भी ज़्यादा जो है तगड़ा बन जाता है अपने प्राइस में। दो सौ छप्पन जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, एक्सपेंडेबल नहीं मिलती है और डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस का स्मार्टफोन आता है। अभी करंट में इसका बारह दो पाँच सौ बारह वाला जो वेरिएंट है वो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है, डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छे काम करती है, परफॉर्मेंस तो भाई ऐसे पावरफुल है भाई, मतलब तुम एक बार यूज़ करोगे तो तुम इसके दीवाने हो जाओगे। और स्टीरियो स्पीकर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। यूआई में थोड़ी बहुत रिफाइनमेंट्स की जरूरत है इसकी और कैमरा थोड़े से और अच्छे हो सकते थे, लेकिन अब जिन लोगों को पोको का स्मार्टफोन नहीं लेना तो वो लोग ओप्पो रेनो 11 5G को भी जो है कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद जो है नंबर फोर पर वो है iQOO का नियो सेवन प्रो, एंड्रॉइड थर्टीन के साथ six point seven eight inches की एमोलेड डिस्प्ले, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और एक ट्रिपल कैमरा सेटअप है। और ये कैमरा सेटअप अपने प्राइस के हिसाब से एक्सीलेंट क्वालिटी का है। 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, 8 का अल्ट्रा वाइड है, 2 का मैक्रो कैमरा है, 4K तक की तुम वीडियो यहाँ पर बड़ी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हो और 16 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस यहाँ तुम्हें देख, देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पर तुम्हें परफॉर्मेंस के लिए जो प्रोसेसर है वो क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 8 प्लस का जेन 1 दिया गया है, तो प्रोसेसर में भी काफ़ी अच्छा खासा काम करा है, गेमिंग भी तुम अच्छी से इसमें कर पाओगे। साथ ही साथ यहाँ पर तुम्हें जो कैमराज है वो नेक्स्ट लेवल के देखने को मिलते हैं। बाकी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, लेकिन वन ट्वेंटी वाट की फ्लैश चार्जिंग है, तो बैटरी जितनी जल्दी खत्म नहीं होती उससे ज़्यादा जल्दी ये चार्ज हो जाती है। एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है और नॉन एक्सपेंडेबल है। इसकी अगर तुम आठ एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट लोगे तो तुम्हें उनतीस हज़ार में मिलेगा और अगर बारह दो दो सौ छप्पन वाला वेरिएंट लेते हो तो वो तुम्हें बत्तीस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाता है। इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, प्राइमरी कैमरास काफ़ी अच्छा काम करते हैं, डिस्प्ले तो काफ़ी सुंदर है इसकी, और जो वन ट्वेंटी वाट की चार्जिंग स्पीड है वो तो भाई दिल को जीत लेती है। लेकिन यहाँ पर तुम्हें थोड़े से कॉम्प्रोमाइज़ भी करने पड़ते हैं, जैसे ब्लॉटवेयर्स देखने को मिलेंगे। इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा ब्लैंड सा है तो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। ओवरऑल स्मार्टफोन जो है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा कंटेंडर है एक गेमिंग के लिए और एक कैमरा वाले इंसान के लिए। इसके बाद जो आता है नंबर थर्ड पर वो है वीवो का वी थर्टी। इसी के साथ साथ तुम यहाँ पर Samsung Galaxy S twenty one FE twenty twenty three वाले को भी कंसीडर कर सकते हो, खासकर अगर तुम्हें कैमरा कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन जो है चाहिए। अभी हमने यहाँ पर वीवो वी थर्टी को रखा है अपने थर्ड नंबर पे, क्योंकि इसके अंदर आपको एंड्रॉइड वर्जन 14 देखने को मिलता है, six point seven eight inch की एमोलेड डिस्प्ले, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate, dual camera setup है, दोनों ही कैमरास पचास पचास मेगापिक्सल के हैं, एक वाइड एंगल है और एक अल्ट्रा वाइड है। साथ साथ यहाँ पर आपको स्मार्ट ओरा लाइट देखने को मिलेगी और फोर के तक की वीडियो यहाँ पर तुम बड़े आसानी से रिकॉर्ड कर पाओगे। और साथ साथ फ्रंट में भी एक पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है, जहाँ से तुम फोर के तक की वीडियो थर्टी एफ पी एस के ऊपर बड़ी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हो। और जो प्रोसेसर है वो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सेवन जेन थ्री है और जो इसके अंदर तुम्हें रैम देखने को मिलता है वो आठ जी बी तक का है। और यहाँ पर जो बैटरी कैपेसिटी है वो पाँच हज़ार एम एच की है और एटी वाट की फ्लैश चार्जिंग साथ में आती है, तो जल्दी जल्दी फ़ोन जो है चार्ज भी हो जाता है। एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, नॉन एक्सपेंडेबल है, वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस के साथ ये स्मार्टफोन आता है। इसका एट वन ट्वेंटी एट वाला वेरिएंट जो है वो तीस हज़ार आठ सौ तीस रुपये का मिलता है और H D F C bank के क्रेडिट कार्ड के ऊपर और एक ऑफर और है, उसके साथ आपको इसके ऊपर एक हज़ार दो सौ पचास रुपये अमेजोन पर करंटली ऑफ मिलने वाले हैं। इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा स्लिम है और कैमरास इतना अच्छे रहे ना भाई, इतने अच्छे कैमराज है कि भाई दिल को खुश कर देते हैं। और लाइट काफ़ी अच्छा काम करती है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन स्टीरियो स्पीकर्स होते तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ जाता और फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी है, क्योंकि स्लिम है तो स्लिपरी तो होगा ही होगा। ये एक तरह का एक स्टाइलिश स्मार्टफोन है विद ऑल राउंडर स्पेसिफिकेशंस के साथ। इसके बाद जो आता है सेकंड नंबर पे वो है मोटोरोला का एज फिफ्टी प्रो, अभी अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है और एंड्रॉइड 14 के साथ 6.7 इंचेस की P O L E D display देता है, साथ साथ वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देता है। ये एक ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें तुम्हें परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, कैमराज अगर बेस्ट क्वालिटी के चाहते हो तो ये स्मार्टफोन तुम्हारे लिए बना है। इसके अंदर जो कैमरा सेटअप है वो ट्रिपल कैमरा सेटअप है। यहाँ पर तुम्हें 10 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस मिलता है, 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, 13 ही मेगापिक्सल का यहाँ पर एक अल्ट्रा वाइड मैक्रो कैमरा भी देखने को मिलता है with three X optical zoom. Four K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग तुम यहाँ भी कर सकते हो। फ्रंट में भी 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है, वहाँ से भी तुम फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग बड़ी आसानी से कर पाओगे। इसके साथ यहाँ पर परफॉर्मेंस के लिए मिलता है Qualcomm Snapdragon seven gen three eight G B RAM के साथ। इसके बाद यहाँ पर पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है जो वन वन ट्वेंटी फाइव वाट की जो पावर टर्बो पावर चार्जिंग है उसके साथ आती है। तो बैटरी थोड़ी है लेकिन जो इसकी चार्जिंग स्पीड है मतलब पता नहीं चलता कब खत्म हुई कब चार्ज हो गया, इस हिसाब से सिस्टम है इसका। इसका आठ दो सौ छप्पन वाला वेरिएंट इकतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये मिलता है, करंटली आउट ऑफ स्टॉक चल रहा है, और बारह दो सौ छप्पन वाला पैंतीस हज़ार के आसपास देखने को मिलता है। इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग सा है, I P sixty eight की रेटिंग दे रखी है, स्क्रीन काफ़ी अच्छी है, कैमरास काफ़ी तगड़े काम करते हैं, रैपिड चार्जिंग स्पीड जो है वो तो भाई दिल गार्डन गार्डन करती है, लेकिन अपनी क्लास के हिसाब से परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं है इसकी, और फ्रंट कैमरा काफ़ी ज़्यादा अंडरवेलमिंग सा लगता है। इसके बाद ये एक मतलब ना ऐसे देखो फीचर के साथ और एक स्टाइलिश का स्मार्टफोन है जिसका एक पूरा पूरा पैकेट कंपनी ने दिया है और मैक्सिमम टाइम ये आउट ऑफ स्टॉक रहता है क्योंकि इसके अंदर फीचर्स ऐसे हैं, है ना। नंबर वन पे हमने रखा है देखो नंबर वन पे दो स्मार्टफोन जो हैं अब करते हैं, आपस में टकराते हैं। एक तो भाई ऑनर का नाइन्टी फाइव जी है और एक वन प्लस इलेवन आर है। अब ने अपनी लिस्ट में वन प्लस इलेवन आर को जगह दी है। अगर आप लोग वन प्लस का कोई स्मार्टफोन चाहते हैं इलेवन आर को कंसिडर कर सकते हैं। हाँ, थोड़ा सा एक दो जनरेशन पुराना है लेकिन अभी काफ़ी बेस्ट है। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड थर्टीन के साथ Qualcomm Snapdragon eight plus gen one का प्रोसेसर देखने को मिलता है। सिक्स पॉइंट सेवन फोर इंचज़ की सुपर फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले के साथ जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है। ऊपर से ट्रिपल कैमरा सेटअप है, पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, आठ का अल्ट्रा वाइड है और दो का मैक्रो कैमरा है और फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग आप यहाँ पर बड़ी आसानी से कर सकते हैं। सोलह मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है, फुल एच डी वीडियो वहाँ से भी हो जाती है और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जो हंड्रेड वाट की सुपर बी ओ सी चार्जिंग के साथ आती है। वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, नॉन एक्सपेंडेबल है। एट वन ट्वेंटी एट वाला जो वेरिएंट है वो बत्तीस हज़ार नौ सौ मतलब बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में तुम्हें देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आई सी आई सी आई का बैंक क्रेडिट कार्ड लगाओगे तो एक हज़ार रुपये का तुम्हें इंस्टेंट डिस्काउंट वहाँ पर मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर इसका जो परफॉर्मेंस है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, इसका डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम सा फील होता है, बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी चलती है, डिसेंट कैमरे प्राइमरी कैमराज है। हाँ, अगर यहाँ पर एक अल्ट्रा वाइड और माइक्रो सेंसर हो अच्छे थोड़े से सुधर जाएँ तो ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन बन सकता है, क्योंकि अभी देखो फोर्टी थाउजेंड के आसपास मिलता है इसका जो टॉप वेरिएंट है अठारह जी बी और पाँच सौ बारह जी बी का, और एक सोलह जी बी और दो सौ छप्पन वाला भी आता है जो फोर्टी थ्री थाउजेंड समथिंग का आता है। तो भाई एक हाई लेवल का स्मार्टफोन है, एक कंप्लीट पैकेज है जिसके अंदर हर एक चीज़ जो है आपको देखने को मिल जाएगी। यार आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। तुम्हारी कोई क्वेरी है तो कमेंट करना, नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करो।